अगर आप किसी भी प्रकार की प्रतियोगिता परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं तो इस वीडियो को अंत तक जरूर देखें। ये वीडियो आप लोगों के लिए बहुत महत्वपूर्ण है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और सब्सक्राइब करके बेल आइकन के घंटे के बटन को जरूर दबाएं। आज का पहला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किसने स्वयं को हिंदुस्तान का तोता कहा था? Option A Malik Mohammad Jaisi, option B Raskhan, option C Amir Khusro और ऑप्शन डी है अमीर हसन। दोस्तों इस प्रश्न का आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी अमीर खुसरो। अगला प्रश्न है, अमीर खुसरो का जन्म स्थान है? Option A Etah, option B Kasganj, option C Kannauj और ऑप्शन डी है लखनऊ। दोस्तों इस प्रश्न का आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए एटा। अमीर खुसरो का जन्म स्थान एटा है। अगला प्रश्न है, अमीर खुसरो किसके शिष्य थे? Option A Saifuddin Mahmud, option B Nizamuddin Auliya, option C Abdullah Beg और ऑप्शन डी है मोइनुद्दीन चिश्ती। दोस्तों इस प्रश्न का आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी निजामुद्दीन औलिया। अमीर खुसरो निजामुद्दीन औलिया के शिष्य थे। अगला प्रश्न है, अमीर खुसरो का वास्तविक नाम क्या था? Option A Mohammad Hasan, option B Mohammad Hussain, option C Mohammad Khusro और ऑप्शन डी है मोहम्मद खान। दोस्तों इस प्रश्न का आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी मोहम्मद हुसैन। अगला प्रश्न है, अमीर खुसरो किस शासक के दरबारी कवि थे? ऑप्शन ए चंद्रगुप्त द्वितीय, option B Alauddin Khilji, option C Qutubuddin Aibak और ऑप्शन डी है हर्षवर्धन। दोस्तों इस प्रश्न का आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी अलाउद्दीन खिलजी। अगला प्रश्न है, महान हिंदू विधि निर्माता थे? Option A Kapil, option B Kautilya, option C Manu और ऑप्शन डी है वात्स्यायन। दोस्तों इस प्रश्न का आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी मनु। अगला प्रश्न है, तानसेन का मूल नाम क्या था? Option A Makarchand Pandey, option B Ramtanu Pandey, option C Lala Kalawant और ऑप्शन डी है बाज बहादुर।
दोस्तों इस प्रश्न का आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी रामतनु पांडे। अगला प्रश्न है, वेदों की ओर शरण लो इस आदर्श वाक्य को किसने प्रतिपादित किया था? Option A Swami Dayanand Saraswati, option B Narendra Nath Dutt, option C Bal Gangadhar Tilak और ऑप्शन डी है विष्णु शास्त्री। इस प्रश्न का आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए स्वामी दयानंद सरस्वती। अगला प्रश्न है, आदि शंकराचार्य का जन्म कहाँ हुआ था? Option A Kashi, option B Kaladi, option C Kanchipuram और ऑप्शन डी मदुरई। इस प्रश्न का आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी कलादी। आदि शंकराचार्य का जन्म कलादी में हुआ था। अगला प्रश्न है, महात्मा बुद्ध ने अपना प्रथम धर्म चक्र प्रवर्तन किस स्थान पर दिया था? Option A Lumbini, option B Sarnath, option C Pataliputra और ऑप्शन डी वैशाली। दोस्तों इस प्रश्न का आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी सारनाथ। अगला प्रश्न है, महावीर स्वामी का जन्म कहाँ हुआ था? Option A Kundagram, option B Pataliputra, option C Magadh और ऑप्शन डी वैशाली। दोस्तों इस प्रश्न का आंसर आप लोगों को कमेंट करके बताना है, महावीर स्वामी का जन्म कहाँ हुआ था। अगला प्रश्न है, महात्मा बुद्ध का महापरिनिर्वाण कहाँ हुआ था? Option A Lumbini, option B Bodh Gaya, option C Kushinagar और ऑप्शन डी कपिलवस्तु। दोस्तों इस प्रश्न का आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी कुशीनगर। महात्मा बुद्ध का महापरिनिर्वाण कुशीनगर में हुआ था। इसका अगला प्रश्न है, बुद्ध के जीवन की किस घटना को महाभिनिष्क्रमण के रूप में जाना जाता है? महाभिनिष्क्रमण के रूप में जाना जाता है। ऑप्शन ए उनका महापरिनिर्वाण, बी उनका जन्म, ऑप्शन सी उनका गृह त्याग और ऑप्शन डी है उनका प्रबोधन। इस प्रश्न का आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी उनका गृह त्याग। अगला प्रश्न है, भारतीय पुनर्जागरण आंदोलन के पिता कौन थे? Option A Bal Gangadhar Tilak, option B Dayanand Saraswati, option C Raja Ram Mohan Roy और ऑप्शन डी श्रद्धानंद।
इस प्रश्न का आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी राजा राम मोहन राय। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस भक्ति संत ने अपने संदेश के प्रचार के लिए सबसे पहले हिंदी का प्रयोग किया? Option A Dadu, option B Kabir, option C Ramanand और ऑप्शन डी तुलसीदास। इस प्रश्न का आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी रामानंद। रामानंद ने भक्त अपने संदेश प्रचार के लिए सबसे पहले हिंदी का प्रयोग किया था। अगला प्रश्न है, पटना में किस सिख गुरु का जन्म हुआ था? Option A Guru Nanak, option B Guru Tegh Bahadur, option C Guru Hargobind, option D Guru Gobind Singh. दोस्तों इस प्रश्न का आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी गुरु गोविंद सिंह। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किसने गुरु ग्रंथ साहिब को सिख धर्म का एक पवित्र ग्रंथ और सिखों के अस्थायी गुरु का दर्जा घोषित किया? Option A Guru Arjan Dev, option B Guru Tegh Bahadur, option C Guru Gobind Singh और ऑप्शन डी गुरु नानक देव। इस प्रश्न का आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी गुरु गोविंद सिंह। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस सिख गुरु ने खालसा पंथ की स्थापना की थी? Option A Guru Gobind Singh, option B Guru Tegh Bahadur, option C Guru Arjan Dev और ऑप्शन डी गुरु नानक देव। इस प्रश्न का आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए गुरु गोविंद सिंह। अगला प्रश्न है, राग मियाँ की मल्हार का रचयिता किसे माना जाता है? Option A Tansen, option B Baiju Bawra, option C Amir Khusro और ऑप्शन डी हरिदास। इस प्रश्न का आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए तानसेन। राग मियाँ की मल्हार का रचयिता तानसेन को माना जाता है। अगला प्रश्न है, प्रार्थना समाज के संस्थापक कौन थे? Option A Atmaram Pandurang, option B Bal Gangadhar Tilak, option C Annie Besant और ऑप्शन डी रास बिहारी बोस।
इस प्रश्न का आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए आत्माराम पांडुरंग, जो कि प्रार्थना समाज के संस्थापक थे। आज के लिए बस इतना ही दोस्तों। आशा करता हूँ ये वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर करें और अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल पे आप नए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन के घंटी के बटन को ज़रूर दबाएं ताकि हमारी नई नई वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचते रहे। और भी वीडियो देखने के लिए आप हमारे प्लेलिस्ट में जाके देख सकते हैं, वहाँ मैंने हर एक सब्जेक्ट के अलग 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 प्लेलिस्ट बनाई है। Thank you.